हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yatharth Hindi education classes में। और इस क्लास में हम पढ़ेंगे आधुनिक काव्य से संबंधित महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न, जो कि हिंदी टीजीटी पीजीटी नेट जेआरएफ की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। और मुख्य रूप से उत्तराखंड एलटी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए इस प्रैक्टिस सेट को तैयार किया है, जिसमें आधुनिक काव्य से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से किस संस्था की स्थापना भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा की गई है? यहाँ पर कुछ संस्थाओं के नाम दिए गए हैं और बताना है कौन सी संस्था है जिसकी स्थापना भारतेंदु जी के द्वारा की गई है। तो चलिए देखते हैं, देखिए इसके लिए ऑप्शन क्या है। चलिए तो बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर, और राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन डी सभी। ये सभी जो हैं भारतेंदु, उपरोक्त सभी जो हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा इनकी स्थापना की गई है। कविता वर्धिनी सभा, पेनी रीडिंग क्लब और तदीय समाज, तीनों की स्थापना भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा की गई है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारतेंदु युग को वर्तमान काल नाम निम्न में से किस विद्वान विद्वान के द्वारा दिया गया है? भारतेंदु युग को अलग अलग विद्वानों के द्वारा अलग अलग नाम दिया गया है, जिसके बारे में कल हमने कल की क्लास में पढ़ा था कि भारतेंदु युग को किन विद्वानों ने क्या क्या नाम दिए हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं और इस चीज़ इसके बारे में आप जानना चाहते हैं कि भारतेंदु युग को अलग विद्वानों के द्वारा क्या क्या नाम दिए गए हैं अलग अलग विद्वानों के द्वारा, तो आप चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए राइट आंसर क्या है। वर्तमान काल पूछा गया है कि वर्तमान काल नाम किसने दिया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए मिश्र बंधु। मिश्र बंधु ने भारतेंदु युग को वर्तमान काल नाम दिया है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी रचना गोपाल चंद्र गिरधरदास की नहीं है? कौन सी रचना है जो गोपाल चंद्र गिरधरदास की नहीं है? ऑप्शन है जरासंधवध, भारती भूषण, बालराम बलराम कथामृतम मृत और उद्दीपन श्रृंगार। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है उद्दीपन श्रृंगार। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भारतेंदु युग का समय कब से कब तक माना है? शुक्ल जी के अनुसार भारतेंदु युग का समय कब से कब तक है? तो देख लिए होंगे आपने ऑप्शन। बढ़ते हैं इसके राइट आंसर की ओर। राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन ए अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ, ऑप्शन सी अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ तिरानवे का समय शुक्ल जी ने भारतेंदु युग का समय माना है। ऑप्शन सी अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ तिरानवे का समय, अठारह सौ अड़सठ से तिरानवे का समय भारतेंदु जी सॉरी शुक्ल जी ने भारतेंदु युग का माना है। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कंसवध शीर्षक प्रबंध काव्य। कंसवध जो कि प्रबंध काव्य विधा की रचना है, किसने लिखी है?
चलिए तो बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर। इसके लिए राइट आंसर है option option B Ambika Dutt Vyas. Ambika Dutt Vyas के द्वारा लिखी गई रचना है कंसवध और इनकी यह रचना जो है अपूर्ण रचना है। यह रचना पूर्ण नहीं की थी इन्होंने कंसवध, जो कि प्रबंध काव्य की विधा की रचना है और अपूर्ण रचना है इनकी। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी रचना श्रीधर पाठक की नहीं है, जो रचना श्रीधर पाठक की नहीं है? राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन डी शंकर सरोज। यह रचना श्रीधर पाठक की नहीं है। इसके अतिरिक्त वनाष्टक, जॉर्ज वंदना और स्वर्गीय वीणा। वनाष्टक, जॉर्ज वंदना, स्वर्गीय वीणा, यह रचनाएँ श्रीधर पाठक की हैं। देखते हैं इसके बाद का प्रश्न क्या है कि प्रश्न है कृष्ण शतक के रचनाकार निम्न में कौन है? कृष्ण शतक के रचनाकार निम्न में कौन है? ऑप्शन में दिए गए हैं बाल मुकुंद गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, अयोध्या सिंह उपाध्याय और नाथूराम शर्मा शंकर। तो चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन सी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है कृष्ण शतक। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी विशेषता द्विवेदी युग की नहीं है? कुछ विशेषताएँ दी गई हैं, वह विशेषता बतानी है कि जो द्विवेदी युग की नहीं है। चलिए तो बढ़ते हैं इसके आंसर में। आंसर है इसके लिए ऑप्शन बी समस्या पूर्ति। जो द्विवेदी युग की विशेषता नहीं है वह समस्या पूर्ति है। इसके अतिरिक्त राष्ट्रीयता की नवीन धारणा, इतिवृत्तात्मकता और नैतिकता यहाँ पर मिलती है, लेकिन समस्या पूर्ति यह जो विशेषता है यह भारतेंदु युग की है। समस्या पूर्ति जो विशेषता है यह भारतेंदु युग के अंतर्गत आती है, तो ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न है, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो सरस्वती पत्रिका के प्रारंभ से ही द्विवेदी युग का प्रारंभ भी माना जाता है। द्विवेदी युग का प्रारंभ भी सरस्वती पत्रिका के प्रारंभ से ही माना जाता है। चलिए बढ़ते हैं इसके राइट आंसर में। राइट आंसर है ऑप्शन बी 1900। द्विवेदी सॉरी सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन 1900 ईस्वी से प्रारंभ हुआ, जहां से द्विवेदी युग का प्रारंभ भी माना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में किस लेखक को कविता कामिनीकांत की उपाधि से नवाजा गया है? यहाँ पर कुछ लेखकों के नाम दिए गए हैं, कुछ रचनाकारों के नाम हैं और कौन से रचनाकार थे जिसे कविता कामिनीकांत कविता कामिनीकांत इस नाम से नवाजा गया था, यह उपाधि दी गई थी।
चलिए तो बढ़ते हैं इसके आंसर में, और इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए नाथूराम शर्मा शंकर। नाथूराम शर्मा शंकर को कविता कामिनी कांत के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, इसके अतिरिक्त इन्हें भारतेंदु प्रज्ञेंदु भी कहा जाता है। इन्हें भारतेंदु प्रज्ञेंदु, कविता कामिनीकांत इन शीर्षकों से नवाजा गया है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? यहाँ वह रचना बतानी है जो मैथिली शरण गुप्त जी की नहीं है। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है ऑप्शन ए मृगी दुख मोचन। मृगी दुख मोचन यह रचना मैथिली शरण गुप्त जी की रचना नहीं है, जबकि वगसंहार, वन वैभव और नहुष यह तीनों रचनाएँ मैथिली शरण गुप्त जी की रचनाएँ हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी रचना द्विवेदी युग से संबंधित नहीं है? कुछ रचनाओं के नाम दिए गए हैं जो रचना द्विवेदी युग से संबंधित नहीं है वह बतानी है। चलिए तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है ऑप्शन डी आराधना। यह द्विवेदी युग की कविता नहीं है, द्विवेदी युग की रचना नहीं है, यह है छायावाद से संबंधित रचना। अगला प्रश्न है, सुमित्रानंदन पंत की कौन सी रचना छायावाद से संबंधित है? यहाँ जो रचनाएँ दी गई हैं यहाँ पर उस रचना का नाम बताना है जो कि छायावाद से संबंधित नहीं है। नहीं मैं आपको आंसर बताना है जो नहीं है। चलिए तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है ऑप्शन बी ग्राम्या। इसका संबंध छायावाद से नहीं है। ग्राम्या इसका संबंध छायावाद से नहीं है, जबकि ग्रंथि वीणा और पल्लव, ग्रंथि वीणा और पल्लव यह रचनाएँ छायावादी रचनाएँ हैं पंत जी की। अगला प्रश्न है, प्रथम आयाम किसकी रचना है? रचना का नाम है प्रथम आयाम, बताना है इसके रचयिता कौन है। देखते हैं इसका राइट आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन सी महादेवी वर्मा की रचना है प्रथम आयाम। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है, प्रथम आयाम महादेवी वर्मा जी की रचना है। अगला प्रश्न है, सुमित्रानंदन पंत जी की छायावादी रचना उच्छ्वास का प्रकाशन वर्ष निम्न में से कौन सा है? पंत जी की छायावादी रचना है उच्छ्वास, इसका प्रकाशन वर्ष बताना है।
पंत जी की कुछ रचनाएँ प्रगतिवाद में पड़ती हैं, कुछ रचनाएँ इनकी नवमानवतावाद से संबंधित हैं, कुछ रचनाएँ अरविंद दर्शन से प्रभावित हैं। तो हालाँकि इनको मान्यता छायावादी कवि के रूप में ही दी गई है। तो देखते हैं उच्छ्वास का प्रकाशन वर्ष क्या है। राइट आंसर ऑप्शन ए है 1920 ईस्वी है उच्छ्वास का प्रकाशन वर्ष। अगला प्रश्न है, कामायनी को आधुनिक सभ्यता का प्रतिनिधि महा, महाकाव्य किस कवि के द्वारा कहा गया? आधुनिक सभ्यता का प्रतिनिधि महाकाव्य किसके द्वारा कहा गया है? देखते हैं इसका राइट आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन सी नामवर सिंह। नामवर सिंह के द्वारा आधुनिक सभ्यता का प्रतिनिधि महाकाव्य कहा गया है कामायनी को। अगला प्रश्न है, शिवाजी का शिवाजी का पत्र शीर्षक रचना किसके द्वारा लिखी गई है? रचना का शीर्षक है शिवाजी का पत्र। देखते हैं इसका राइट आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन ए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना है शिवाजी का पत्र, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना है। अगला प्रश्न है, निराला की रचना कुकुरमुत्ता में गुलाब निम्न में किसका प्रतीक है? शिवाजी की जो रचना कुकुरमुत्ता है उसमें गुलाब इनमें से किस रचना का प्रतीक है? राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन ए पूंजीपति वर्ग का प्रतीक है। छायावाद का प्रथम काव्य संग्रह इनमें से कौन सा है? इनमें से कौन सा है जो कि छायावाद का प्रथम काव्य संग्रह है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन, इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है। यहाँ पर ऑप्शन गलत नोट हो, हो गया है ये। तो छायावाद का प्रथम काव्य संग्रह झरना है, प्रथम प्रभात नहीं है बल्कि झरना है। और इसका प्रकाशन हुआ था 1918 से 18 में, और इसी के साथ ही छायावाद का प्रारंभ भी माना जाता है। तो पहला है जो संग्रह काव्य संग्रह वह झरना है 1918 में जिसका प्रकाशन हुआ। और जो यहाँ पर प्रथम प्रभात आप देख रहे हैं यह छायावाद की पहली छायावादी कविता, यह पहली छायावादी, ठीक है, पहली छायावादी कविता, ये थी पहली छायावादी कविता। प्रथम प्रभात पहली छायावादी कविता थी और छायावाद का पहला काव्य संग्रह था झरना 1918 जिसका प्रकाशन वर्ष था। अगला प्रश्न है, कामायनी के सर्गों का क्रम निम्न में कौन सा सही है? यहाँ पर कामायनी के कुछ सर्गों का क्रम दिया गया है, तो कौन सा सर्ग सही है बताना है।
चलिए तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। राइट आंसर है ऑप्शन चिंता, आशा, श्रद्धा, काम, ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर है। कामायनी में कुछ पंद्रह सर्ग हैं, कुल मिलाकर पंद्रह सर्ग हैं, जिसका पहला सर्ग चिंता है और जो अंतिम सर्ग है उसका नाम आनंद है। तो इसके सर्ग इस प्रकार हैं, जैसे पहले आता है चिंता, आशा, श्रद्धा, काम, वासना, लज्जा, कर्म, ईर्ष्या, इड़ा, स्वप्न, संघर्ष, निर्वेद, दर्शन, रहस्य और अंतिम आता है आनंद। तो पहले चिंता, फिर आशा, दूसरा सर्ग आशा है और अंतिम जो अंतिम सर्ग है वह आनंद है और आनंद से पहले का जो सर्ग है वह है रहस्य। आनंद से पहले का सर्ग है रहस्य, यानी कि चौदहवा जो सर्ग है वह रहस्य के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार यह कामायनी के पंद्रह सर्ग हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी रचना उदयशंकर भट्ट की नहीं है? यहाँ पर जो रचना उदयशंकर भट्ट की नहीं है, नहीं वह बतानी है। चलिए तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। राइट आंसर ऑप्शन डी है, कैकई जो रचना है, कैकई, यह रचना उदयशंकर भट्ट की नहीं है, जबकि तक्षशिला, मानसी और विसर्जन यह रचनाएँ उदयशंकर भट्ट की हैं। धार के इधर उधर किसकी रचना है? रचना का नाम है धार के इधर उधर। यह काव्य रचनाएँ हैं, सारा ही काव्य खंड हम पढ़ रहे हैं। तो यह जो काव्य ग्रंथ है यह किसका है? चलिए तो बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर और, और आंसर होता है इसके लिए ऑप्शन बी हरिवंश राय बच्चन की रचना है धार के इधर उधर, हरिवंश राय बच्चन की रचना है। अगला प्रश्न है, जीवन संगीत के लेखक हैं। जीवन संगीत जो रचना है इसके लेखक बताने हैं। तो चलिए बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर और, आंसर है इसके लिए ऑप्शन ए जगन्नाथ प्रसाद मिलिंद। जीवन संगीत जो रचना है इसके लेखक हैं जगन्नाथ प्रसाद मिलिंद। अगला प्रश्न है, नागार्जुन निम्न में से किस काव्यधारा के अंतर्गत आते हैं? नागार्जुन की रचनाएँ किस काव्य के अंतर्गत आती हैं या किस काल के अंतर्गत नागार्जुन आते हैं? ऑप्शन में है द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद और प्रयोगवाद। राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी प्रगतिवाद। प्रगतिवाद युग से संबंधित हैं नागार्जुन। नागार्जुन इनका मूल नाम नहीं है, इनका मूल नाम कुछ और है। अगर आपको पता हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा कि इनका मूल नाम क्या है। प्रगतिवाद है, प्रगतिवाद से संबंधित हैं। अगला है, लाल चूनर के रचनाकार निम्न में कौन है? लाल चूनर रचना का नाम है, इसके रचनाकार बताने हैं।
तो चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है ऑप्शन डी रामेश्वर शुक्ल अंचल। रामेश्वर शुक्ल अंचल की रचना है लाल चूनर। इसी के साथ आज की यह क्लास हमारी यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नए प्रश्न के साथ। क्वेश्चन अगर यूजफुल लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।